नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से वीडियो में। आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने aadhar card को कैसे डाउनलोड करोगे। दोस्तों, aadhar card download करना बहुत ही आसान हो गया है, लेकिन आज भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो aadhar card को पूरी तरह से डाउनलोड नहीं कर पाते हैं, उसे ओपन नहीं कर पाते हैं, प्रिंट आउट नहीं कर पाते हैं। तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कैसे आप अपने aadhar card को डाउनलोड करोगे, कैसे उसे ओपन करोगे और कैसे उसे प्रिंट आउट करोगे। तो अगर आप अपने aadhar card को डाउनलोड करना चाहते हो या आप किसी का भी aadhar card download करना चाहते हो तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको गूगल में लिखकर सर्च करना है my Aadhaar dot U I D A I dot G dot in. ठीक है, इस तरह से देखिए आपको यहाँ पर गूगल में लिखकर सर्च कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने टाइप किया है my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in. इतना लिखकर देखिए आपको गूगल में सर्च कर देना है। तो जैसा आप इतना लिखकर सर्च करोगे, यहाँ पर आपको सबसे पहले नंबर पर वेबसाइट मिलेगी my Aadhaar dot U D I dot G O V dot in. आपको इस वाली वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। वेबसाइट कुछ इस तरह से यहाँ पर ओपन हो जाएगी। आपको यहाँ पर थोड़ा नीचे आना है, स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड आधार। अगर आप अपने aadhar card को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपने aadhar card को डाउनलोड करेंगे। और अगर आप पीवीसी aadhar card को ऑर्डर करना चाहते हैं, अपने घर पर मंगाना चाहते हैं, तो यहाँ से आप अपने पीवीसी aadhar card को ऑर्डर ऑनलाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर मैं आपको aadhar card download करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, डाउनलोड आधार पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने अगला पेज यहाँ पर कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको तीनों ऑप्शन मिलेंगे, आधार नंबर, enrollment id और वर्चुअल आईडी। आप तीन तरीके से अपने aadhar card को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास आधार नंबर है। अगर आपके पास enrollment id है तो यहाँ पर आपको enrollment id को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको अपनी enrollment id number डाल देना है। ठीक है, तो मेरे पास फिलहाल यहाँ पर आधार नंबर है, तो यहाँ पर मैं आधार नंबर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं अपना आधार नंबर डालूंगा। आधार नंबर डालने के बाद इसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे आपको यहाँ पर एक कैप्चा कोड मिलेगा। आपका यहाँ पर जो भी कैप्चा कोड है आपको उसी कैप्चा कोड को यहाँ पर आपको फिल करना है। तो यहाँ पर मेरा कैप्चा कोड ये है जो यहाँ पर मैं फिल कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपना कैप्चा कोड डाल दिया है। इस तरह से आपको अपना यहाँ पर कैप्चा कोड डाल देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद देखिए आपके aadhar card में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी सेंड कर दिया गया है। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको थोड़ा नीचे आना है, स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एंटर ओटीपी। यहाँ पर आपको अपना ओटीपी डाल देना है। आपके मोबाइल पर जो भी ओटीपी है उसको यहाँ पर आपको फिल करना है। तो यहाँ पर मैंने ओटीपी को डाल दिया है। अब यहाँ पर देखिए आपको करना क्या है, ओटीपी डालने से पहले आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है do you want a masked Aadhaar. दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक नहीं करना है। अगर देखिए आप इस वाले ऑप्शन पर इस तरह से क्लिक कर देंगे तो आपका जो aadhar card है वो हाइड वाला डाउनलोड होगा, ठीक है। आपके जो aadhar card के अंक होते हैं वो सभी हाइड हो जाएंगे, ठीक है। लास्ट के केवल आपको चार अंक देखने को मिलेंगे, उसके बाद आपके aadhar card के जो भी अंक हैं वो सभी aadhar card के अंक हाइड हो जाएंगे, ठीक है। तो देखिए आपको करना क्या है, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक नहीं करना है, ठीक है। आपको इस ऑप्शन को छोड़ देना है, ठीक है। इसी तरह से आपको छोड़ देना है, ठीक है, जैसा कि मैंने यहाँ पर छोड़ दिया है। आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक नहीं करना है। ओटीपी डालने के बाद इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको वेरीफाई एंड डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपका जो aadhar card है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा aadhar card है वो यहाँ पर पीडीएफ फाइल में डाउनलोड हो चुका है। अब जैसे देखिए आपका aadhar card download हो जाता है पीडीएफ फाइल में, अब आपको इसे ओपन करना है, पीडीएफ फाइल पर क्लिक करना है। इसके बाद देखिए आपसे एक पासवर्ड पूछेगा, पासवर्ड आपको क्या डालना है। बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जो यहाँ पर अपना पासवर्ड नहीं डाल पाते हैं। तो पासवर्ड देखिए आपको कैसा अपना डालना है, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि देखिए आपका जो भी नाम है आपको अपने नाम के यहाँ पर चार लेटर कैपिटल लेटर में डालने हैं। मैं देखिए आपको क्या बता रहा हूँ, आपको अपने नाम के चार लेटर कैपिटल लेटर में डाल देने हैं। अगर आपका नाम चार लेटर से ज़्यादा है तो यहाँ पर आपको अपने नाम के चार लेटर डालने हैं। अगर आपका नाम केवल तीन लेटर का है तो यहाँ पर आपको अपने नाम के तीन लेटर डाल देने हैं। अगर आपका नाम दो लेटर का है जैसे कि आरपी, ठीक है, इस तरह से आपका कोई भी नाम है आरपी, ठीक है, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, आरपी डाल देना है। उसके बाद आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है उसमें जो लास्ट ईयर होती है जैसे कि उन्नीस बानवे, उन्नीस तिरानवे या दो हज़ार दो, तो आपकी जो भी लास्ट ईयर है उसको यहाँ पर आपको लास्ट में फिल कर देना है। अब यहाँ पर देखिए मैं आपको बता देता हूँ, मेरा नाम है ब्रिजेश, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मेरे नाम में चार लेटर से ज़्यादा वर्ड है तो यहाँ पर मैं चार लेटर कैपिटल लेटर में यहाँ पर फिल कर देता हूँ। अगर आपके नाम में तीन लेटर हैं या दो लेटर हैं तो आपको वही यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक है। तो मेरे नाम में यहाँ पर चार लेटर से ज़्यादा वर्ड है तो यहाँ पर मैं चार लेटर फिल कर दिए हैं। और इसके बाद यहाँ पर देखिए लास्ट में आपको अपनी जो डेट ऑफ बर्थ होती है, जो लास्ट ईयर होती है उसमें वो यहाँ पर आपको फिल कर देना है, ठीक है। तो टोटल यहाँ पर आठ वर्ड हो चुके हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो देखिए जैसा आप सबमिट पर क्लिक करोगे आपका जो aadhar card है वो यहाँ पर पीडीएफ फाइल में ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा aadhar card download भी हो चुका है, उसे हमने ओपन भी कर लिया है। अगर आप इसे प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसे डायरेक्ट प्रिंट भी कर सकते हैं। अगर आपके पास प्रिंटर है तो आप इसे प्रिंट कर सकते हैं, अगर आपके पास प्रिंटर नहीं है तो यहाँ से देखिए आपको ऑप्शन जाएगा, ये जो कट का यहाँ पर निशान दिया गया है, यहाँ से आप अपने aadhar card को कट करवा के किसी भी साइबर कैफे पे जाके प्रिंट करवा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको कट वाला ऑप्शन जाता है, इतना भाग आप aadhar card का कट करवाएंगे और किसी भी सर्विस सेंटर पे जाके आप अपने इस aadhar card को प्रिंट करवा सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से आप अपने aadhar card को डाउनलोड कर सकते हो, उसे ओपन कर सकते हो, प्रिंट आउट कर सकते हो। अगर आपको aadhar card download करने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, aadhar card ओपन करने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, आपको अपना नाम पासवर्ड डालने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, तो आप अपने कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर भी मैं आपको बता दूंगा कैसे आपको अपनी डिटेल फिल करनी है। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद, अगर वीडियो पसंद तो लाइक कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।